सोचाले बाटने वाले नहीं चाहते हैं कि आप सची वाले में जाएं जिस तरीके से लगतार बहुजनों को ब्यूरोक्रेसी जॉब से पीछे रखने का शडियन तुर रचा जा रहा है वो काफी भयानक है सोचिये जब जब आरक्षन के बदालत बहुजन समाज पढ़ने लगा लिखने लगा बोलने लगा सड़क से उठका संसत जाने लगा तो स्टी असी आरक्षन को बाटने के लिए तमाम तरीके से प्रोपगेंजा आपके सामने परोसा जाने लगा लेकिन सोचिये 21 अगस कल भारत बंद का एलान है तमाम नेताओं ने समर्थन में आगे आकर एलान किया है सोचिये है सरकार की नीन दोड़ी होई है और इसके सासा संगी मायलोड को तो फिर से शायद अपने इस स्टेटमेंट पे पुनर विचार करना पड़ेगा जिस तरीके से 2018 में STSC OBC ने अपनी तागत का इज़ार करके सरकार को गुटनों के बलाया था तानासा मनुवाद को फिर से मजबूर कर दिया था सोचने पे कल वैसा ही विसाल प्रदसन पूरे देश भर में होने वाला है जगा जगा लोग जो हैं वो अपने DM आफिस के पास ग्यापन देंगे लेकिन सोचिए बड़े अंदोलन को कौन लीट करेगा इसकी भी तैयारी जो है BSP सुप्रीमो मायावती के साथ तमाम नेताओं ने अपने राज्य स्तर पर पाची के स्तर पर तमाम लोगों की तैयारि जो हैं वो बड़े लेवल पर हो रही है चंदर शेकर आजादो BSP सुप्रीमो मायावती के साथ साथ तमाम बहुजन नेताओं ने भी आगे आ कर अपना समर्थन दिया है यहां तक की जात महासवाभी अब आगे आ चुकी है और डुक्टर अंबेटकर के पोत्र जो हैं प्र प्रदसन का समर्थन दिया है और राजकुमार आधिबासी सांसद सोचिए बाप पाची से आते हैं पहली बार वो सांसद बने और किस तरीके से STSC OBC को जमीनी है इस तर पर लड़वाने की कोशिस की जा रही है लेकिन नेताओं की मेहनत की वज़े से तमाम पहुजन यूनी योगदान BSP सुप्रीम मायवती चंदरुशे कराजा चिराग पासवान के सा साथ तुमाम लोग क्रोडी लाल मीना ने यहां तक की जेवेंपाटी के मुख्यमंत्री हेमन सोरें ने भी समर्थन दिया है तमाम लोग जो हैं वो बड़े आंदोलन को करने वाले हैं और इस आं प्रदशन का समर्थन किया है और साथ ही पूरे देश्वासियों को यह कहा है कि सांती पून तरीके से इस अंदोलन को सफल बनाया जाए बीएसपी सुप्रेमो मायवती के सासाथ चौंदरशेकराजा तेजस्वी आदव ने भी समर्थन दिया है तेजस्वी आदव ने तो यहां तक क्या दिया है कि बीजेपी वाले चाहते हैं कि आप सौचाले तक ही सीमित रहें आप सची वाले की तरह आख उठाकर भी ना दे दिये तमाम संगी जजों का सहारा ले रही है और हनुमान बेनिवाल ने भी समर्थन दिया राजिस्तान के दबंग नेता आरल पी पाचिक यद्यक्स सांसस्त्री हनुमान बेनिवाल ने ओबीसी ने भी 21 अगस्त भारत बंद का समर्थन दिया है बियस्पी सुप्रीम मायवती ने कहा है कि केंद्र सरकार जिस तरीके से फैसले सुना रही है उसको लेकर 21 अगस को यानि कल भारत बंद का एलान है और ये सांती पूंट तरीके से होना चाहिए इचराग पासवा ने भी इस अंदोलन के समर्थन में आगे आकर अपनी हिम्मत दिखाईए और सोचिए सरकार के हाथ पाँ फूले हुए हैं दलित पिछड़ा और आदिवासी विरोधी तागतों को सविधान आरक्षन विरोधी एकता खतम नहीं करने देंगे नकली ओबीसी प्रधान मंत्री तथा बीजे पी एंडिये सरकार के पिछड़ा दलित आदिवासी वर्ग मंत्री सांसदों को जनता कड़ा सबक सिखाएगी जारकंड मुक्ती मोर्चा ने भी कल यानी अपना समर्थन दिया है भारत बंद के और सोची किस तरीके से हिमन सोरेन के इस इत्यासिक फैसले का भी समान समाज करेगा चंदर शेकर आजाद लगाता शोशल मीडिया पर लिख रहे थे और बाले सर 21 अगस को अनसुची जाती जन जाती के भारत बंद पर आवाहन बाले सर पुलिस और प्रसासन अलट मोड पर SDM अन बाले सर के तमाम लोग जो है वो SP DM से मुलाकात किये जिसके बाद बहुजन सम समाज के अंदर फिर से वही नई उर्जा और फिर से वही हिम्मत देखने के लिए मिल रही है और बड़े कोचिंग सेंटर्स के साथ साथ जगा जगा स्कूल भी बन रहेंगे ताकि सांती पूर्ण तरीके से इस प्रदसन को सफल बनाया जा सके हंसराज मीना जो लगतार काफी गुस्सा है फैसले के विरोध में हमारे समाज में 21 अगस को भारत बंद का एहलान किया है सोचिए तमाम लोग जो हैं बीस पी पाठी के सांसद राम जी गौतम ने भी इस अंदोलन का समर्थन देते हुए लिखा और राज कुमारा राज सोचिए बाप पाठी से आने विरोधी फैसला है दुसियन चोटाला ने भी इसका समर्थन किया है बंचित बहुजन अगारी पाठी यानि प्रकास अंबेटकर की पाठी 21 अगस को भारत बंद का समर्थन करती है लड़ने की जरूरते बोलने की जरूरते समाजिक लड़ाई में अपना योगदान दीजि यही पता चलता है कि सविधानिक अधिकारों से छेड़ छाड़ करने वालों को कैसे सबक सिखाया जाता है मायवती के सासा सुप्रिम कोट के वकील नितिन मेश्रा अमाकास अनन प्रकास अंबेजकर मलिका जुन खडगे ने भी अपना समर्तन जाहिर किया है जबकि राहुल गांदी ने अभी तक इस पर एक टूट तक नहीं किया कि रोडी लाल मीनत दुशियन चोटाला हनुमान बैनिवाल राम जी गौतम यहां तक की राजकुमार रावत और हेमन सोरिन तमाम ऐसे चैरे हैं जिनोंने कल भारत बंद का समर्थन किया है सोचिए तमाम लोग वो हैं जो सोसल जस्टिस की लड़ाई लड़ रहे हैं आरक्षन की लड़ाई लड़ रहे हैं आपके बच्चों के उजवल भविस्य की लड़ाई लड़ रहे हैं और सोचिए जिस तरीके से दुक्टर बेटकर सपना देखते थे कि किसवी सदी बहुजनों की होगी वैसा ही प्रत वादियों को सामंतवादियों को जातिवादियों के पेट में दर्द होना शुरू हो गया और यह नहीं चाहते हैं कि आपके बच्चे के हाथ में कलम आये चाहते हैं कि आपके बच्चे के हाथ में वही एक कटोरा थमा दिया जाया धरम की लंबी-लंबी कतारों में लगाकर आ लेकिन आपको तैग करना है इस प्रदसन में सामिल होना है क्योंकि आपके आने वाली पीडियां जब आपसे पूछेंगी कि हमारे लिए जब अधिकारों की मांग हो रही थी तो आप लोग क्या करें तेसलिए जागी है गुलामी की जंजीरों से निकली है और अपने लिए अ संगी लोगों के साथ मिलकर आपके लिए तमाम दरवाजे बंद करना चाहती है और सोचिए इस बार अगर हमारे नेताओं ने हिम्मत नहीं दिखाई तो आने वाले समय में हम बहुत पीछे चले जाएंगे हमारे महापुर्सों की जो लड़ाई थी वो कमजोर पर जाएगी तो इस सांती पुन तरीके से 21 अगस को होने वाले प्रतसन को सफल बनाईए और किसी के उत्सावे में आकर आपको हिंसा नहीं करने हैं किसी के भैकावे में आकर आपको तेजित नहीं होना है आप सविधानिक दायरे में रहके सविधानिक अदिकारों की बात कीजिए तभी आपकी जीत हासिल हो पाएगी तब ही आपको आपकी कॉलिज उन्वरसिटी में जाने के रास्ते खुल पाएंगे अगर आपको तेजित होके कोई गलत काम करेंगे तो तमाम लोग इस उमीद में बैचे हैं कि कब हमारे बहुजन समाज के लोगों को पढ़ने लिखने वालों क प्रतियारोप लगका जेल की सलाखों के पीछे बेजा जाता है इससे हमारी लड़ाई कमजोर होती है इसलिए आपको तैक करना है कि हमें सविधानिक रास्ता चुनना है या हमारे बच्चों के लिए सविधानिक अधिकारों की लड़ाई लड़ना जरूरी है या फिर मंद घंटा जाड़ उठाना इस वीडियो पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजेगा शुक्रिया निशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते है तो निशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को आए निशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़बर को शेयर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें